तेल को लेकर एस जयशंकर की दुनिया को फिर दो टूक। तेल पर भारत के साथ नहीं चलेगा दुनिया का कोई खेल। भारतवासियों के हितों से समझौता नहीं करेगी सरकार। जिगरी दोस्त से जारी रहेगा सस्ते तेल का कारोबार। दोस्तों, जब से रूस और यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ है तब से किसी चीज को लेकर सबसे ज्यादा अगर चर्चा हो रही है तो वह है तेल और प्राकृतिक गैस, जिसका खुद पश्चिमी देश रूस से भर भर कर आयात कर रहे हैं, लेकिन भारत को ऐसा करने से रोकने की कोशिश कर रहे हैं। उनकी इस दोहरी नीति का भारत ने भी करारा जवाब दिया है। पश्चिमी देशों को दो टूक समझा दिया है कि वो इस मामले में किसी की नहीं सुनेगा और अपने हितों को देखते हुए ही फैसला लेगा। अपनी दुम पर ऐसी लात पड़ती देख पश्चिमी देशों की सुलग गई है। उन्हें लगने लगा है कि रूस को अपने प्रतिबंधों के जाल में फंसाने का जो प्लान उन्होंने बनाया था, भारत के चलते उसकी वाट लग गई है, उसकी बैंड बज गई है। चीन भी इस मामले में भारत के साथ खड़ा दिखाई दे रहा है। एशियाई देशों की इस जुगलबंदी ने अमेरिका की सारी अकड़ निकाल दी है, उसकी नींद उड़ा दी है, जिससे वो भन्नाया हुआ है। खासकर भारत को लेकर उनका माथा घूम गया है। अमेरिका सोच रहा था कि भारत उसके दबाव में आकर रूस से तेल खरीदना बंद कर देगा, लेकिन भारत के स्टैंड ने उसकी सारी सोच की हवा निकाल दी, उसकी बोलती बंद कर दी। दरअसल रूस के यूक्रेन पर हमला करने के बाद पश्चिमी देशों ने रूस की अर्थव्यवस्था को पटरी से उतरने और उसके सबक सिखाने के लिए उसके ऊपर कई सारे प्रतिबंध लगा दिए थे। ऐसा लग रहा था मानो प्रतिबंधों की मार से रूस कुछ दिनों में ढेर हो जाएगा और यूक्रेन युद्ध में सरेंडर कर देगा, लेकिन रूस ने भारत के साथ मिलकर वो चाल चली कि पश्चिमी देशों का सारा गुणा गणित फेल हो गया, उनकी खाट खड़ी हो गई। रूस और भारत के इस चेकमेट ने पश्चिमी देशों के ऐसे होश उड़ाए कि उनकी अक्ल ठिकाने आ गई। दरअसल रूस ने अपनी अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए भारत को एक जोरदार ऑफर दिया, जिसके बाद भारत ने भी इस डील को फाइनल करने में देर नहीं लगाई और पश्चिमी देशों के लाख दबाव के बावजूद रूस से सस्ती कीमत पर तेल खरीदना शुरू कर दिया। पहले जहां भारत रूस से बहुत कम तेल का आयात करता था, वहीं सस्ते तेल के ऑफर के बाद उसने इस आयात को कई गुना बढ़ा दिया। भारत के इस कदम से रूस भी गदगद हो गया, क्योंकि इससे जहां एक तरफ उसका खजाना भर रहा था, वहीं दूसरी ओर अमेरिका की अकड़ भी ढीली हो रही थी। दोस्तों, कहने में गुरेज नहीं है कि रूस की इस चाल ने पश्चिमी देशों की सारी अकड़ निकाल दी है, उनका गुरूर चूर चूर कर दिया है। बावजूद इसके अभी भी अमेरिका भारत को रूस से दूर करने की कोशिश कर रहा है, उसे तरह तरह के प्रलोभन दे रहा है, क्योंकि उसे मालूम है कि अगर भारत रूस से दूर हो गया तो पुतिन अपने आप आधी जंग हार जाएंगे और बाकी जंग वो यूक्रेन को अपने हथियारों के दम पर जिता देगा। लेकिन भारत ने भी साफ कह दिया है कि वो अपने जिगरी दोस्त को किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ेगा। मतलब कुल मिलाकर भारत ने एक बार फिर पश्चिमी देशों की बजा दी है, जिससे हर भारतीय का सीना चौड़ा हो गया है। आज के इस वीडियो में हम भारत के इसी स्टैंड को लेकर चर्चा करेंगे, लेकिन ये सब जानने के लिए आपको मेरे साथ बने रहना होगा और ये वीडियो पूरा देखना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पश्चिमी देशों को भारत की फिर खरी खरी।
रूस से सस्ता तेल खरीदना जारी रखेगा भारत। दोस्तों, रूस को संकट से उबारने का भारत ने जो बीड़ा उठाया है वो उसे हर हाल में पूरा करेगा। भारत ने एक बार फिर इसके संकेत दे दिए हैं। विदेश मंत्री ने साफ कर दिया है कि भारत रूस से सस्ता तेल खरीदना जारी रखेगा, क्योंकि उसके लिए अपने नागरिकों का हित सर्वोपरि है और इसे लेकर वो कोई समझौता नहीं करेगा। यही नहीं, उन्होंने रूस से कच्चे तेल के आयात को देश के लिए सर्वश्रेष्ठ सौदा करार दिया है। दोस्तों, यहां आपको बता दूं कि रूस भारत का कभी भी प्रमुख तेल सप्लायर नहीं रहा है। रूस यूक्रेन संकट के साथ तेल कीमतों में उछाल के बाद से भारत रूस से भारी मात्रा में तेल खरीद रहा है, क्योंकि रूस भारत को बेहद कम दाम पर बेहद आसान शर्तों पर तेल की सप्लाई कर रहा है। ये कीमतें बाजार भाव के मुकाबले 15 से 30 डॉलर प्रति बैरल कम ऑफर की जा रही हैं। इसी वजह से भारत ने तेल का आयात बढ़ाया है। हालांकि अमेरिका और यूरोपीय देश भारत पर लगातार दबाव बना रहे हैं कि वो रूस से तेल की खरीद बंद करे, लेकिन भारत ने साफ कर दिया है कि फिलहाल उसके लिए सस्ती दरों पर तेल खरीदना प्राथमिकता है। विदेश मंत्री ने कहा है कि तेल पर भारत की दो टूक, हम अपने हितों के बारे में बहुत खुले और ईमानदार हैं। मेरे पास एक देश है जिसके प्रति व्यक्ति आय 2000 अमेरिकी डॉलर है। ये ऐसे लोग नहीं हैं जो उच्च ऊर्जा कीमतों को वहन कर सकते हैं। ये मेरा नैतिक कर्तव्य है कि मैं सबसे अच्छा सौदा सुनिश्चित करूं। एस जयशंकर ने कहा कि अमेरिका समेत बाकी देश भारत की इस स्थिति से अच्छे से वाकिफ हैं और वो इस मामले पर गतिरोध को तवज्जो ना देते हुए भारत का साथ देंगे। दोस्तों, विदेश मंत्री ने कहा, फिलहाल दुनिया भर में कच्चे तेल और गैस की कीमतें बिना किसी ठोस वजह से काफी ऊपरी स्तरों पर हैं। वो यूरोपीय देश जो पहले रूस से तेल और गैस खरीदते थे, अब वो ऐसे देशों से खरीद रहे हैं जो भारत के पारंपरिक सप्लायर थे। यानी हर देश अपने नागरिकों के हितों को देख रहा है। जयशंकर ने कहा कि आने वाले समय में पश्चिमी देश इसे समझेंगे और भारत के कदम का भले ही स्वागत ना करें, लेकिन वो मानेंगे कि भारत ने अपने नागरिकों के लिए सही कदम उठाया है। दोस्तों, रूस से तेल खरीदने के कारण अमेरिका के साथ भारत के संबंधों पर पड़ने वाले असर के बारे में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि मुझे लगता है कि न केवल अमेरिका बल्कि अमेरिका समेत सभी जानते हैं कि हमारी क्या स्थिति है और ये इस बारे में हम आगे बढ़ चुके हैं और वो इस बारे में अब आगे बढ़ चुके हैं, क्योंकि जब आप खुलकर और ईमानदारी से अपनी बात रखते हैं तो लोग उसे स्वीकार कर लेते हैं। वो हमेशा संभवतः उसकी सराहना नहीं करेंगे, लेकिन जब आप बात करते हैं और चालाकी करने की कोशिश नहीं करते, जब आप बिल्कुल सीधे तरीके से अपने हित सामने रखते हैं, तो मुझे लगता है कि दुनिया वास्तविकता को काफी हद तक स्वीकार कर लेती है। दोस्तों, इससे पहले भी कई बार विदेश मंत्री सार्वजनिक प्लेटफॉर्म्स पर भारत के रूस से तेल आयात करने के फैसले के बचाव में आए हैं। जून में स्लोवाकिया में ग्लोबसेक 2022 में रूस से भारतीय तेल खरीद के खिलाफ अनुचित आलोचना पर उन्होंने पलटवार किया था। विदेश मंत्री ने पश्चिमी देशों से पूछा था कि रूस से तेल खरीद को लेकर केवल भारत से ही सवाल क्यों पूछा जा रहा है, जबकि यूरोप युद्ध के बीच भी रूस से गैस और तेल का आयात कर रहा है। उन्होंने रूस की उस रिपोर्ट का भी हवाला दिया था जिसमें बताया गया था कि पश्चिमी देश उससे भारी मात्रा में तेल और प्राकृतिक गैस का आयात कर रहे हैं। दोस्तों, एक रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया के तीसरे सबसे बड़े आयातक रूस से भारत की सरकारी और निजी दोनों रिफाइनरी ने फरवरी के अंत में यूक्रेन पर आक्रमण के बाद से 40 मिलियन बैरल से अधिक रूसी क्रूड ऑयल खरीदा है। व्यापार मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के आधार पर ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में कहा गया है कि 2021 की तुलना में रूस ने भारत से 20 फीसदी अधिक तेल खरीदा है। दोस्तों, भारत अपनी जरूरतों का पचासी फीसदी से ज्यादा तेल का आयात करता है। पहले भारत अपनी जरूरतों का केवल दो प्रतिशत ही आयात करता था, लेकिन रूस के ऑफर के बाद यह दस गुना ज्यादा हो गया है। दोस्तों, यूक्रेन युद्ध के चलते यूरोपीय मांग का कम होना रूस के तेल उद्योग पर गंभीर दबाव डाल रहा है। सरकार का अनुमान है कि इस साल उत्पादन में सत्रह फीसदी तक की गिरावट आ सकती है। भारत में रूसी तेल की खरीद पर प्रतिबंध नहीं लगाया गया है, लेकिन समुद्री बीमा जैसे क्षेत्रों में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों को कड़ा करने और अमेरिका द्वारा नई दिल्ली पर दबाव के चलते रूस के साथ व्यापार कठिन बनता जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब तक भारी छूट वाले तेल प्राप्त करने के अवसर के कारण मॉस्को के साथ अपने संबंधों को कम करने के लिए पश्चिमी दबाव का विरोध किया है। सूत्रों ने कहा है कि अगर रूस भारत द्वारा बताई गई कीमतों पर सहमत होता है और भारत को तेल डिलीवर करता है तो भारत के सरकारी रिफाइनरी एक महीने में लगभग डेढ़ मिलियन बैरल ले सकते हैं, जो कि कुल आयात का दसवां हिस्सा है। मतलब भारत किसी भी हाल में अपने दोस्त रूस को पश्चिमी देशों के आगे घुटने नहीं टेकने देगा। विदेश मंत्री ने एक बार फिर इसके संकेत दे दिए हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो भारत और रूस की दोस्ती अमेरिका का दम निकालकर ही मानेगी। जय हिंद, जय भारत।